गूड इमिनिंग माई दियर स्टूडेंट्स आई हो बहुत बढ़ी आउंगे आप सभी और इसी के साथ ही आज हम करेंगे हमारे सलेबस की एंडिंग जो की होएगी टेस्ट पेपर से स्टार्ट क्योंकि हमने पूरी की पूरी बुक कर ली है सारा का सारा सुलूशन आपको प खुड़ा एक एक उठाया गया है टोपिक और आपको कोशन की रूप में दिया हुआ है मिक्सप है मतलो कि जितने भी आपने लेसन किये हैं अगर आपने अच्छी से किये हैं तो यह आपका हो जाएगा सही से और यह दिया है आपको 60 marks का ठीक है तो फरस्ट है राइट स्ट से कोई बात बता दिया जाता है या fact या opinion या फिर कोई idea वो simply होता है लेकिन imperative में क्या होता है imperative में आपको या तो please मिला दिखाय दे जाए लिखा हुआ या फिर starting में लिखा हुआ हो let या let's या आपको दिखाई दे कोई request की गई है कोई command दी गई है या फिर कोई suggestion दिया गया है वो हो जाता है हमारा imperative में तो इसके अंदर दिया हुआ है आपको करना है statement right या फिर करना है imperative right कर दोगे then change a statement into imperative और imperative into statement in your notebook मतलब कि हमने notebook के अंदर इनको change भी करने हैं वाइस वर्सा जिसको बोल देते हैं तो यहां है let's plant अभी let आगया भी अभी मैंने बताया था आपको दिखाई देजे please या फिर दिखाई देजे let तो आपको क्या होता है imperative इसने बोला है let's plant और तो यह का imperative आगया आपको देखने की भी जुरूरत नहीं है फिर we can visit the nursery to choose the saplings तो यह statement उसने बताई है यह statement की रूप में हो जाएगा और थर्ड कम आउट तो दा गार्डन वीद में की बहार आजाओ मेरे साथ गार्डन से तो वह उसको थोड़ा सा रि पिर next है हमारा we can decide where we will plant the saplings तो यह statement उसने बताया गया है simple है ना please दिखाई दे रहे ना मुझे लेट दिखाई दे रहे ना कोई request है ना command है ना suggestion है तो statement है यह last week statement हो जेगा I don't know where the garden tools are kept की मुझे नहीं पता कि सारे के सारे ओजार कहां है जो गार्डन के लिए यूज होता है gardening नहीं में plant नहीं में है second part है write the plural form plural करना है अब जैसे woman है w-o-m-a-n लेकिन जब इस का में पिलूरल करेंगे तो यह कैसे चेंज हो जाएगा w-o-m-e-n हो जाएगा यहां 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 पर क्या हो जेगा e में singular में ए आएगा plural में क्या हो जेगा तो यह क्या बन जाएगा वूमन बन जाएगा और यहां पर मैंने सिरफ ई ही लिख दिया है इसके उपर आप देख सकते हो फिर प्यानो प्यानो के पीछे क्या लगाने आपको एस लगाने पी आई एन ओ एस फिर है आपका फुट तो यहां पर हमने कर देना है फीट एफ डब लगा पड़ा है इस लगाओगे तो वह भी लगा पड़ा है फिर है लंच लंच के साथ क्या लगा दोगे एस फिर पर्सन के साथ उनली एस फिर टेक्स के साथ क्या लगा है टैक्सीज और थीव्स के साथ आपको एफ हटा करके क्या लगा देना है वी एएस इस तरह से यह हो जाएगा हमारा thieves c part करेंगे इसमें दिया हुआ है tick the correct verb in the bracket bracket में से हमने tick करना है first is the cats यहाँ पर s लगा हुआ है cats है तो उसके according क्या आएगा have क्योंकि singular के साथ एक के साथ आता है हमारा has और एक से जादा हो तो क्या बन जाता है है इसी लिए यहां पर cat जादा है तो क्या बन जाएगा हमारा have फिर है अर्णव एंड निहा ये भी दो ही दिखाई दे रहे है तो क्या आजएगा वर आजएगा फिर है a herd of cows एक जुंड गायों का तो एक बोला उसने ए बोला है एडिशनल बोर्ड इज ये तो एक ये बोर्ड एक है फिर नो वन हैस नो वन का मतलबत कोई भी नहीं रिप्लाइट टू दा इमेल आई सेंड आउट येस्टरड़े अब इसका डी पार्टिस में देवे फिलिंग दा व्लैंक्स विद ए ए एन एवर दा ए और ए और एन दा फिल करने फास्ट में जैसे दा लोंगेस्ट दा क्यों आया क्योंकि यहां पे एस्टी था यहां पे था सूपर लेटिव डि कॉंसोनेंट के साथ हमेशा क्या लगता है ए लगता है फिर है ताजमेल ताजमेल के सामने दा आएगा क्योंकि दुनिया में जो सी जीच एक है उसके साथ दा लगता है दा मून दा स्काई दा अर्थ दा सोलर सिस्टम दा वोटर दा ताजमेल फिर है फूर्थ वाला तो यह पर हैं interesting in e लगा interesting यह हमारा सवर सवर हो जाए तो उसके साथ क्या लगते हैं हम लगते हैं फिर essay तो यह भी क्या है हमारा वोवल से लगा लो सवर लगा लो या आप I a e i o u देख लिया करो या फिर हिंदी के words की sound देख लिया करो आप करेंगे यह पार्ट और इसके देद दिया हुआ है फिलिंग द ब्लैंक्स विद अक्रेक्ट फोम फर्जेक्टिव बोक्स में से आपको सेलेक्ट करने हैं फस्ट है विदूर इस ए बैटर फिल्टर दैन एक तो यह दैन दिया हो था दैन से मुझे पता ल लेट टोई इस एन ओल्ड टेड़ी बियर ओफ माइन जोंसा मेरे वाला पुराना टेड़ी बियर वह उसका फिरिट है डिट नोट यू फाइंड इस टेस्ट इजियर दैन यहां पर दैन आया था ना इसलिए आपर इजी ना कर के इजियर आ जाएगा यार आ जाएगा पीर इसके ने दिया ओट टिक दा प्रेक्ट एडवर्ब इन और ब्रेक्ट ब्रेक्ट में से ही आपको करनी है फर्स्ट जैसे आई नोट फिमिलियर विद आ पार्क एज वी रेरली गो दियर ठाप यह नहीं होते तो इतना ज्यादा फेमिलियर नहीं होते उसे जान-पिछान हमा है वी वर प्लेंग आउटसाइड हम बार खेर रहे हैं वेंदा थंडर एंड लाइटनिंग बिगें फॉर्थ में हैं इसी साल लेट्स गो सम्वेर डाटन नन ओफ अस हैव एवर बीन फिस्ट में हो जगा आई हैं स्क्रेस्ट सर्च एवरिवेर सारी जगा मैंने खोज कर लिय इसके साथ ही हम चलते हैं एंडिंग के तरफ और आप सिस्क्राइब जरूर कर देना अगर आपको यह चैनल अच्छा लग रहा हो तो आप करते हैं मारी प्रेपोजिशन प्रेपोजिशन में देखिए बोथ माई सिस्टर एंड आई हैब अवर बड़े इन जून अभी बड यूनित होती है तो एट लगाते हैं फिर लगा देते हैं हम ओन और फिर लगाते हैं हम इन पर दाप सल ओंदा टेबल अर्राइव डिस मोर्निंग और कब ता उन का मतलब उतापर जब कोई टच कर रहो उसके उपर पढ़ी है न वह परसल तो वह टच कर रहा इसको इसलिए ओन आ जाएगा आवर ट्रेंट तो नाइट विल डिपार्ट एट मिड़नाइट यो तो फिक्स टाइम के लिए एट हो जाता है फिक्स है बही बारा बजे चल पड़ेगे फिर है देर वाज पार्टी इन दा हाउस नेक्स्ट टो अवर लास्ट फिर दा साल्ट इस इन दा जार इन मतलव का बात है में इंसाइड डैट कप बोर्ड जो सागत्ते के अंदर पड़ा है ना बोक्स के अंदर उस सुरे शिक्स है यू विल फाइंड सम पैंट्स ओन ता स्लेव ओन दा टेबल ओन का बात है जब वो टच कर रहे हो चीज़ पर रो लेट्स मीट एट शिक्स पी अब दिया हुआ है वी एट अवर डीनर इन दा गार्डन टूडे तो यह ज़िए का एक्टिव और फिर मुझे पैसिव कैसे पता लगा इदेख भी लगा रखा तो यह पर भी वाई है यहां पर भी वाई है तो मुझे पता लग यह पैसिव है बाकि सारे क्या है एक्टिव लास्ट है हमारा एड कोटेशन मार्क एंड कोमा देखिये यहां पर लिखाओ निदी सैड्ड यहां पर पे कंवा है नेक्स्टमें इम से स्टार्ट वहां पर हंगरी तक चलेगा कम भी आएंग a । और यहां पर कोशinh it कौशन की गई है और हैं बोग यूप रही होग्यां पर क्रेण शोड लेना चाहो तो इसका ले सकते हो कैसे लगाने हमको यह सारे कॉमाज अधर्वाइस आपको समझाएगे गया क्योंकि चैप्टर में सारी एकस्प्लेनेशन करके दी हुई है आप हाँ से देख सकते हो सो बहुत अच्छा रहा फिफ्ट क्लास का यह सारा सलेबस